Hello everyone and welcome back to Miscellaneous Info. This is Riya. आज हम बात करने वाले हैं Wool Fabric की। Wool Fabric क्या है और ये कितने तरह के होते हैं। जब भी हम स्वेटर की शॉपिंग करने के लिए जाते हैं तो हमारे सामने सबसे पहला सवाल ये आता है कि आखिर हम किस फैब्रिक या किस मटेरियल से बने स्वेटर्स लें। सो, कुछ बेसिक्स हैं जिसकी जानकारी हमें होनी चाहिए। वेल, ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, सो मेक श्योर कि आप वीडियो को लास्ट तक देखें क्योंकि ये काफ़ी बेनिफिशियल भी रहेगा आपके लिए। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Now let's get started with the lesson. पहले हम ये समझें कि Wool Fabric होता क्या है, कैसे बनता है। तो वूल नेचुरल फाइबर्स से बनता है। नेचुरल फाइबर्स जो हमें एनिमल्स से मिलते हैं, जैसे शीप, गोट, रैबिट्स, कैमल्स। जो वूल हमें शीप हेयर से मिलती है वो एक्चुअल वूल होती है, बट वो भारी होती है, उसका वेट ज़्यादा होता है और ये एक्सट्रीमली वार्म होती है। पर इस तरह की वूल के स्वेटर्स पहनने से हमारी स्किन में इरिटेशन होता है, तो उसको अवॉइड करने के लिए हमें कॉटन इनर्स पहनना ज़रूरी होता है। There are nine different types of wool. मैं इस वीडियो में वूल की उन सब कैटेगरीज़ के बारे में ही बात करूँगी जो हमारे इंडिया में काफ़ी पॉपुलर है और जो लोग लेना प्रेफर करते हैं। तो उनमें सबसे पहली कैटेगरी या सबसे पहला जो टाइप है वूल का वो है merino, lamb wool, cashmere, angora, muhair और camel wool. सबसे पहले merino वूल की बात करें अगर हम, तो merino wool comes from the merino breed of sheep और ये अपने फाइन फाइबर्स के लिए जानी जाती है। और इसकी वार्मथ के बारे में अगर हम बात करें तो वो काफ़ी कम होती है। सर्दियों की इनिशियल स्टेज होती है, जब सर्दियाँ शुरू होती हैं तब हम इन स्वेटर्स को वेयर कर सकते हैं, या जब सर्दियाँ ख़त्म हो रही होती हैं, जब ठंडक कम होती है, उस वक्त हम इन्हें पहन सकते हैं, या बारिश के मौसम में जब मौसम थोड़ा सा ठंडा हो जाता है, ठंडक होती है मौसम में, उस वक्त भी हम इन्हें पहन सकते हैं। इस वूल की क्वालिटी की अगर मैं बात करूं तो इस वूल की क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, ये काफ़ी फ़ाइन और सॉफ्ट होती है ये वूल। जो वूल होती है या जो हेयर की जो लेंथ होती है, शीप के हेयर की जो लेंथ होती है वो काफ़ी लंबी रहती है, तो इसी वजह से ये काफ़ी फ़ाइन होती है। अब जितने लंबे फाइबर्स होते हैं उतना ही फ़ाइन कपड़ा बनता है। तो ओवरऑल merino Fabric या merino जो वूल होती है ये काफ़ी फ़ाइन होती है, सॉफ्ट होती है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग फैब्रिक होता है इसका, तो स्ट्रेंथ भी इसकी काफ़ी अच्छी होती है। नेक्स्ट है lamb wool.
अब जैसा कि हमें Lamb wool उसके नाम से ही समझ में आ रहा है कि जो शीप के जो बच्चे होते हैं, जो यंग शीप होती है कुछ महीने की, जैसे सात महीने की, तो उन यंग शीप के हेयर से ये स्वेटर्स बनाए जाते हैं। इसकी क्वालिटी की अगर हम बात करें तो Lamb wool काफ़ी सॉफ्ट होती है और काफ़ी वार्म भी होती है। तो अगर आप लेना चाहें तो Lamb wool के स्वेटर्स भी ले सकते हैं। नेक्स्ट इज़ cashmere. ये वूल कश्मीरी गोट से मिलती है और ये एक ऐसा फैब्रिक है जिसे ऑल ओवर द वर्ल्ड हर कोई लेना प्रेफर करता है। और इसका एक ड्रॉबैक यही होता है कि ये काफ़ी एक्सपेंसिव होती है। एक्सपेंसिव इसीलिए होती है क्योंकि सिंगल स्वेटर या एक स्वेटर भी बनाना है तो उसके लिए दो cashmere गोट्स की ज़रूरत होती है। इस गोट के जो सिर्फ नेक के हेयर होते हैं सिर्फ उन्हीं को यूज़ किया जाता है। ऑब्वियसली फिर इसका जो फाइबर है वो हमें काफ़ी कम अमाउंट में मिलता है और इसी वजह से ये काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। आपने पश्मीना के शॉल्स, स्वेटर, स्कार्फ या ब्लैंकेट्स देखे होंगे या ये सुना होगा कि वो बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। तो पश्मीना भी cashmere का ही एक वर्जन है। वेल, अगर इसकी क्वालिटीज़ की बात की जाए तो इसकी क्वालिटीज़ काफ़ी ज़्यादा हैं। बहुत अच्छा फैब्रिक है ये, फ़ाइन है, लाइट वेट है, लॉन्ग लास्टिंग है, पतला ज़रूर होता है बट इसकी वार्मथ बहुत अच्छी होती है, बहुत गर्म होता है ये। Next wool is angora wool. Angora wool comes from angora rabbits. Angora rabbit से ये वूल ली जाती है। एक्चुअल वूल से ये बहुत सॉफ्ट होता है और बहुत वार्म भी होता है। अब एक्सट्रीमली सॉफ्ट फाइबर्स होने की वजह से और इसके डेलिकेट होने की वजह से इस फाइबर में दूसरे फाइबर्स को भी मिक्स किया जाता है जिससे इसकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाया जा सके एंड ये फैब्रिक भी एक्सपेंसिव होता है। Now will talk about our next category of wool जो है muhair. Mohair comes from angora goat. Angora goat से muhair ली जाती है। अब यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है, angora गोट अलग है और angora रैबिट अलग है। ये गोट्स हिली एरिया में पाई जाती हैं। सो, इस गोट से जो वूल ली जाती है उसका दूसरी वूल से अलग होने के कई रीज़न हैं। इसके फाइबर्स थिक ज़रूर होते हैं बट दूसरी वूल की तरह इतने कोर्स नहीं होते हैं। कोर्स मतलब भारी नहीं होते हैं, उनमें खुरदरापन नहीं होता है या रूखापन नहीं होता है। क्योंकि इनके फाइबर्स की लेंथ ज़्यादा होती है तो ज़्यादा लेंथ की वजह से उसमें एक स्मूथनेस आ जाती है। इसकी अगर और क्वालिटीज़ की बात की जाए तो इसमें हाई इलास्टिसिटी होती है, मतलब इसके फैब्रिक को जब आप स्ट्रेच करेंगे तो वो वापस अपनी शेप में आ जाता है और इसीलिए इसमें रिंकलिंग की भी प्रॉब्लम नहीं होती है। साथ ही इस फैब्रिक में एक शाइन रहती है जो कि एक्चुअल वूल में हमें नहीं मिलती। सो muhair Fabric से बने स्वेटर्स भी लिए जा सकते हैं। Next is camel hair. Most camel hair comes from Bactrian camels. Bactrian camel अपने लॉन्ग लस्ट्रस हेयर और बैक पर जो दो हम्प्स होते हैं उनके लिए जाने जाते हैं।
Camel hair muhair की तरह ही होते हैं and is finer and longer than sheep's wool, और इसी वजह से जो इसका फाइबर होता है वो काफ़ी लाइट वेट होता है और उसमें चमक भी बहुत होती है, जो शीप की वूल में मिसिंग कंपोनेंट है। और cashmere की तरह ही काफ़ी सॉफ्ट भी होता है। camel hair को अक्सर इसके नेचुरल कलर में ही रखा जाता है, हालांकि ये डायबल है बट फिर भी इसे लाइट ब्राउन या गोल्डन ब्राउन में ही अक्सर रखा जाता है। सो इस फैब्रिक से स्वेटर्स, कोट्स, स्कार्व्स और भी बहुत कुछ बनाया जाता है। तो ये थी कुछ बेसिक वुलन फैब्रिक की बातें। अब अगर हम कॉटन के स्वेटर्स की बात करें तो कॉटन के स्वेटर्स सस्ते तो होते हैं, साथ में स्किन फ्रेंडली भी होते हैं, लाइट वेट भी होते हैं, पर इसमें श्रिंकेज की प्रॉब्लम बहुत होती है। वहीं हम एक्रिलिक फ़ाइबर से बने स्वेटर्स की बात करें तो उसमें ये प्रॉब्लम नहीं आती है। Acrylic fibre is made with plastic threads. Plastic threads जो कि मैन मेड पॉलीमर फाइबर है, एक सिंथेटिक फैब्रिक है ये और वूल की तरह ही फील होता है। कॉस्ट इसकी कम होती है, जल्दी सूखता है ये और किसी भी ब्राइट कलर में ये मिल जाता है। बट इसका ड्रॉबैक है कि यदि इसे स्ट्रेच किया जाए तो इसका शेप ख़राब हो जाता है। वेल, एक्रिलिक फ़ाइबर बहुत लाइट वेट होता है, वार्म होता है, सॉफ्ट होता है, तो वूल या कॉटन के साथ इसको एज ए ब्लेंड यूज़ किया जाता है। जब भी आप कॉटन ब्लेंड या वूल ब्लेंड लिखा हुआ देखें तो उसका सीधा यही मतलब होता है कि वो सिर्फ कॉटन या सिर्फ वूल नहीं है, क्योंकि प्योर वुलन या प्योर कॉटन तो अब मिलना मुश्किल है। तो कॉटन ब्लेंड या वूल ब्लेंड का मतलब है कि उसके साथ कोई दूसरा फाइबर भी मिक्स किया गया है। अब सिंथेटिक फैब्रिक एक मैन मेड फैब्रिक है, तो इसकी कॉस्ट भी काफ़ी कम है और इसीलिए लोग आजकल इसे लेना प्रेफर करते हैं। अब इसके ड्रॉबैक की अगर हम बात करें तो इसका ड्रॉबैक यही है कि ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली नहीं है। It is not a good material. इसे मैन्युफैक्चरर्स अपने पैसों को बचाने के लिए यूज़ करते हैं। सो, कोशिश करें कि नेचुरल फाइबर से बने स्वेटर्स ही लें, क्योंकि वही हमारे और हमारे एनवायरनमेंट दोनों के लिए बेहतर हैं। और अगर आप लो कॉस्ट पर जाना चाहते हैं तो आप कॉटन को प्रेफर कर सकते हैं। वेल, ये थी basic sweater guide. I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक देना ना भूलें। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching my video.